नमस्कार आजना वर्चुल क्लास्रूम ट्रेनिंग शेशन मा आप सवनू हर्दिक स्वागत छी आजे हुँ आईटिया मा चालता रेफिरेशन अने एर कंडिस्निंग मिकेनिक ट्रेड अंतर गत स्प्लिट एर कंडिस्निंग नो कार्य शिद्धान त्यमा वती खामियो कारणो निवारन अने फ्लोर अने सिलिंग माउंटेड स्प्लिट इसी विसे आप सवने तालिम्स रूमनी बार होवाने काराने अवाद पन थाई सकतो ना थी कि जेती मनुषे कंफ़ल रनू बवेशे त्याति स्प्लिट एसी नो अपरास करो खुबच उप्योगी छे तिजरे फ्लोर अने सिलिंग माउंटेड एसी पन रूमनी अंदर छातुपल लगाई सकाई शे कि जेत वच्चे लागे लोगा सिलिंग माउंटेड स्प्लिट एसी त्यानों कुलिंग एर सर्कुलेशन शर्खू थाई सके माटे सिलिंग माउंटेड एसी उप्योग करो जही है हवे आपने स्प्लिट एर कंडिशन नों कारे सिद्धान तेमा अवधिक खामियों कारणों अने निवारन अने फ्लोर अने सिलिंग माउंटेड स्प्लिट एसी इसे पिपिटे नी मदथी समझेशू स्प्लीट एर कंडिशनर नो कारिया सिद्धान्त अनि तेनी खामियों कारणों अनि तेनी निवारन ता फ्लोर अने सेलें मांडर स्प्लीट इसी तो मित्रो पहला जुए अपड़ा स्प्लेट एर कंडिशनर नो कारिया सिद्धान तो स्प्लेट एर कंडिशनर नो कारिया सिद्धान मा जुए तो जी आउट्डोर युनिट जी रूम नी बाल लागेलू होई छे यहनी इंदर कंडिशनर युपरेटाट ड्रायर फिल्टर ने केपलेट वी बाल जी चे तो स्क्षनन लाइन द्वारा आउतो लोई प्रिशनर लोई टेम्प्रेच्यर वीपर एफरिजनर खंप्रेशन मा दाकल थाई早 यूथा ईह दाप्मां ने उच्या दभलाण वाडवेपर एफरिजन उच्चा दबान औने मिडियम ताप मान वाडा लिक्वी रेफिरेंट रूप अंतर थाई छे और त्या त्याथी ट्राहर फिल्टर माँ जाई चे कि जिया अगर बेजनी असुद्धीयो रेफिरेंट माती इसो साई चे अनि त्याति क्यापलेट्ट्मा जाया सेके जागर प्रिष्र ड्रोप थवाने कारे ट्रोटलीन प्रक्री जाज द्वारा जे उँच्चा दबान औने मीडियोम ताप्मान वाडो लिक्वी रेफिरेन्चे तानुनिच्चा दबान नीच्चा ताप्मान वाडो लिक्वी रेफिरेन्च रोप ंतर थाई जे आनि त्या थी योप्रेण मा दाखल थाई छे लेके split air condition मा योप्रेण उनिट अंदर नी सैड आपेलू होई छे लेके त्यानी इंदर योप्रेण अंदर आपेलू होई छे त्यानी इंदर योप्रेण अंदर आपेलू होई छे तो तेहना इंडोर unit room लागे लूगाई छे जएना कारे रूम नी हवा इवा इवप्डर माती blower दवारा ख्याज़ाई छे इवप्डर उपडर उपडर लागे लोगे लगे जी जिति हवा सुद थाई छे अने blower दवारा lowers माती room मा थणडी वा पाची आवे छे अब जे ब्लोवर्स वारा रूम उगे प्रण मदे ख्याँ चाए तो ये उप्रण हीट रूम नी हवानी अप्शाप कर ले से ले के ठंडी हवा रूम मा दाकल थसे अने बान्ना युनिट नी वाद करिये कंडेंशिंग युनिट तो त्यानी अंदर कंडेंशर जी छे हीटर जयक करशे ए रूम नी बार त्या आउट्डोर युनिट चे बाल लगायलू वह चे आरते स्प्लेट यार कंडिशनिंग कारिया करे छे स्प्लेट यार कंडिशनिंग नुँदर ने बिया बागम आवह चे ए रूम नी बार नी चेनी तरपकंडेंशिंग युनिट लगावेलू चे अपड़ू इंडोर उनित दर्शावेल छे के जियानी इंदर रूम नी हवा योप्तर माती पसर थाई छे अनो ब्लोवर द्वारा लूवर समार्फ अते रूम मा पाची आवेचे इंडोर इंडोर उनित ने सक्षन लाइन लिक्विद लाइन वडे जोड़ू हमा आवे पिद्धर मुखले शे तम है रोनी महाज थी यह जोई सक्षो के रोर। ठंडी वरुम निंदर आवे चे। हवे मित्रों आपने जुए स्प्प्लीट एयर कंडीश्णर्न नी खामियो कारणों अने तयानू नीवर। तो मित्रो split air conditioner मा जुदी जुदी खामियों उद्वावे छे तो split air conditioner मा उद्वावती खामियों नीचे मुझब छे नबडू कोलें compressor आवा नवार बन्ततु होई वधारे अवाज आवो रूमा पानी आवो अच्वा पड़ू compressor unit साथ तो अप्रेट थाओ लिक्वी लेन फ्रोस्टेर थावी लिक्वी लेन गरम थावी हेर प्रेशर खुब बोचू होई हेर प्रेशर खुब वधारे होई और एलेक्ट्रोनी कंट्रोल नी एवगिया काम गीरी और बिजू एक कारणों इसे के compressor चालू थतु ना होई तो आग खामियों ना कारणों अने त्यानों निवारन केवी देखरी शेगाई ते समझीशू पहला कंप्रेशर चालू थतु ना होई तो फ्यूज उड़ी गए होई तो कंप्रेशर स्टार्ट थाई नहीं तो त्याना निवारन माटे फ्यूज नव नाको थर्मर्सी स्व चोई तो कार्बन शाब करो कार्बन क्पोन्टेक कार्बन गसा गया अपाची थर्मर्सीस ना आहां कोंटेक जोडा सें तो कंप्रेशर चालू करिए शास यान फोई तो सटक्र milli ना थे नक फार्ट न попыт Idaho स्टार्ट थाउइ नहीं कम्परेसर चालो तो न वीजू कारने यह चे के क्वे कारन सर वधर े करन्ट आई यो आथी लो वल्टेस तही चे ऑची व थेशे त्यावा देतों नाथी याथी कंप्रेशन ने मड़ी सके आने कंप्रेशर चालू थे शके आब नूट्रल वायर जो उपन होए तो नूट्रल वायर ने फिटिंग करो कि जेती सरकीट पूरी था ने कंप्रेशर स्टार्ट थाई सके स्प्लीट एर कंडिशनर मा नबडू कुलिंग थावानू कारण ये छेके रेफ्रेण्ड उचो होए अथ्वा लिकेश थाई गयो होए तो त्याना निवर माट गेश लगया में रेफ्रेण्ड नू रेडिंग चेक करो चो रेफ्रेण्ड उचो जो नाई तो लिकेशिंग चेक करो त्यार बाद लिकेशिंग दूर करने रेफ्रेण्ड चार्ज करो नबडू कुलिंग थावानू कारण विजुए छेके के कुलिंग कविलू परवधार्य प्रवान मा बारब जमा थत्तो होए तो त्या स्प्प्लीट एर कंडिशनर मा कंप्रेसर योग गेरी ते कार्या करतू ना होई कंप्रेशन आवार खालप थे गया होई तो पन नबड़ु कुलिंग उद्बवे छे तो तेना निवारन माटे कंप्रेशन नी काम गेरी तापासो अत्वा कंप्रेशन ने बडली नाको करेलो होई तो गेज लगावी ने चेक करो ने वह थर रेफेरेंड होई तो देने रिकार करो जी रिकर करवा माटे रेकावरी मसान उप्यक करो मावे छे नबड़ु कुलिंग थावन विजू कारान विंड़ु एर कंडिशनर मां ए छे के कंडेंसर गंदु होई जो कंडें करेंशन ने बाहर थी पानी ना प्रिशर वड़े साप करो विजय कारान मां जुए तो सिस्टम मां कोई वाई रेफेरेंड मिक्स वाए थरम से स्वीट मां सटिंग वदारे करेंवे थरम से स्वीट मां पावर एलमेंट खोटी जग्या उपल लगावे लोए तो आना निव पावर एलमेंट ने अथ्वा जी ब्यालो से त्यानी योग्य जग्याए लगाओ के जिती नब्डू कूलिंग निवारी से गए विजू कारण वाद करेंद के रूम ना बारना वारां वार खोल बंधता होए अथा वदारे समय खुल्डू रहे तो रूम ना दर्वाजा व क्लिटनि नानिक्षम्तानूं वहाए कैस येज इर कंडिशनर नानिक्षम्तानूं वहाए यूम नी जग्या करतातो प्न अं slippery खुलिंग महर माड़े छे मा एक्षे माटेस्य還 कंडिश्टनर योग्यक्षम्तानूं लगाओ योग्य साइज मिर्मेराउं लगाओ के जे थी मड़ी सके श्प्लीट एर कंडिशन मां आवती भीजी खामी चेके कंप्रेशर अवा नवार बंथ तो तो त्य थावानों कारणे चेके ताली मार्थी मित्रत में कोश्टक मां जोई सको चेके टेमप्रेशर कंप्रोल स्वीट ने अड्जेस्मेंट वराबर ना होए उची क्य होए तो योगई क्यापिशिट यवारी विव नाखो जीती कंप्रेशर करें काकीशनिais सप्लाने अवर एना कंप्रेशर बंथ तो अट्कि शक्सोन प्रेसर अवधार्चेक करों वाइरिंग मा लूस कोंडेग होई तो प्रोपर वाइरिंग करो जाना ती कंप्रेशर अवा नवार बन्थ तो अटकी जेश विजू कारण जुए तो कंडेंसर फेन डिफ्यक्टिव होई फीन डबाईली होई शिस्टम मा लिक होई तो त्याना निवारन रुपे कंडेंसर फेन डबाईली होई तो फीन ने सिधी करो एक वस्तु मित्रो खास एद राखी जरूर ज़रूरी छे के फीन ने फीन कौम वड़े सिधी करवी सिस्टम मा लिक होई लिक दिर करो और रिचार्ज करो split air conditioner मा बीजी खामी जुए तो वदर्य वा जाओ तो वदर्य वा जाओनु कारन condenser fann बलेड बेरिंग बडली नाखो तो तेना निवारन रुपे बराबर फिट करो तेने नर्ट स्कुरूबॉट बराबर टाइड करो कम्प्रेसर माउंटिंग रबर लूज होई अत्वा टुटि गया होई तो तेना निवारन रुपे कम्प्रेसर माउंटिंग रबर बढली नाको स्प्लिट एर कंडिशन मा आओ तो वाज दूर करी सगाए विजू कारने चेके अंप्रेशन नी इंदर थी वाज आओ तो है फेन लूज है बेरिंग खराब है अथ्वा जाम है तो त्याना नियवारन माटे जरूरी रिपेर करू अथ्वा रिप्लेश करू फेन ने मोटर स्प्लिट एर कंडिशन स्प्लिट एर कंडिशनर महां बीजी क्रमे क्या पानी अवह ध्वा पानी पडेश तो स्प्लिट एर कंडिशन ने इंदर इंडर उनीट तुर द्रेन्वाइब लग utility अथ्वाघा इगाली हो ऑचिए तो द्रेन पाइप लें ब्लोक है तौवे अचतू घुभ तो द्रेन पाइब बढ़े नाखो रूह पाणी आवनेगील since the hour slot कनडिश्णर ना इंडोर उनिट नूँ खोटू इंच्टवाल करी होए को सप्लीट एर कनडिश्णर ना इंडोर उनिट ने ड्रेन पाईप डरप सई रांशू राख्ये ने इस्ट्वाल करो कि जे थी शरण ताथी पानी द्रेंऄ प्रफ जाए सके रूम्मा पाणी आमाने विजू कारनें चिके वॉटर द्रेन पाइप मां डश्या मां थवा थी ड्रिन पाइप फोल ब्लोक थवा थी लिए वाटर रेर फाइप साब करो जी आपने ऊपर बनी गया प्रमाणे अपड्रेन फोल साब करो स्प्लिट एर कंडिशनर मां कंप्रेशार 17 ओप्रेट थावानी पन खामी आवेशे तो त्यानु कारण नहीं छे कि थर्मोच्छे स्वीट नूँ एडजेस्मेंट खुट हो आई अथवा थर्मोच्छे स्वीट खरब थे गए होई थर्मोच्छे स्वीट ना जे क्वांटेक खरब थे गए होइना पर कारबन जमा तेई थर्मोच्छे स्वीट ने क्वांटेक ऊपन लें तुडजे स्वीट मां थे सकता नहीं जी य ू तर्मोच्छो स्वीट अपन करी शक्तो नं ऽीजेथी तर्मोच्छ श्वीट स्वीट परेट थे निंपने ठागए खरण नहीं बिजू स्प्लित एर कंडिस्नार मा लेक्विलेंड फोर्षरेश थाई तेवी खामी आवे छे तो त्यानु कारण ड्रायर चोक आप है जो ड्रायर चोक आप हो आई तो ड्रायर बडली ने नवा नाक हो कि जेती लिक्विद लाइन फ्रोस्टेर थाए नहीं स्प्लिट एर कंडिस्टन अनि इन्द लिक्विद लाइड गरम थाई तेपन खामी इद भवे छे तो त्यानु कारण चे कि रेफ्रेर नू प्रमान वद्धार हो है अथो तो सिस्टम मा बिजाव आई वो आई गया है तो रेफ्रेर नू प्रमान वद्धार हो तो गेज लग अनि चेक करोने कि रेफ्रेरेन्ट पर्च करो आपड़े अत्यरे रेफ्रेरेन्ट बने तैसी करोनी रेफ्रेरेन्न वद्धार करो अने त्रमाटकरी मशिन उप्यों करो बीजाव आयोझ अंचिस्टम मा तो छो आपरेंवेडिटेंटेंट बाहा, निकाड़ी नहीं रुपी अफारेंट बरो, यकिन ग्यास चार्जींग करो, हेड प्रेशर खुब वधार रहे होई, वेस स्प्लीटे एर कंदेशर खुब वधार होई, तिये पन्खामी उद्वा वसेचे़ तो त्यानू कारण कंदेंसर बंदु अथवा ब्लोक हुए अथवा तो कंडेंसर फैनी मोटर बराबर ना हुए तो त्यहवा निवार माह conservatives लगा हो उनहें जु हेड़ प्रेसर ब्लोक जु करो तेथा कंडेंसर फैनी मोटर लगावने रेफिरेंट रिकवर करो सिस्टम मा नौन करने से बिल गेर स्वाई तो तेना नीवारन रुपे आखी सिस्टम मा थी रेफिरेंट निकाडी ने वो रेफिरेंट भरो हवे मित्रो स्प्रीट एर कंडिशन इंदर आवती वीजी खामिये चेके हेड़ प्रेशर खोब ओच्छू थेगी हो है तो त्यानों कारण चेके कैपलेरी ट्यूब स्टेर्न रत्वा ड्रायर मा अवरोद हो है तो ते चेक करो अने जरू जयते कैपलेरी ट्यूब स्टेर्न तो ड्रायर बढ़ लिना को हैर प्रेशर को बचूथ वान विज्यू कारण चे रेफरेंड ऊचे चार्ज करें लो है हम मुक्वार मीत्रयोग बनी छेके रेफरेंड ऊची माहेत्रामा स्प्जीटेसी मां चार्टकरों मा अवे छे प्रेसर खूब ओचू माड़े छे तो त स्ट्रेस लिद्या पची त्यानु वेक्क्युमाइजिंग करो अने पची त्यानी इंदर ग्यास चार्ज करो अर्थ हेर प्रिशर ओचू छे त्यानु निवारन लावी सकते बीजू के स्प्रेट एर करनेशनी इंदर रिमोर्ट कंट्रोलर पन पार्स आवे छी तो त्या इल थे स्ट्रेस रिमोट कंट्रोल प्र्णीरमकर when do को यहे उपैं रिमोट कंट्रोल आप्रेंट्री पार्डिक और कार्बं गसाई करो अने नाव फैंजी त्या मित्स नहीं पाहवार अर्श के में काईए सदेन वर माउंटेड एस ले से ले पहले प्लोहने चीजियर फ्लोहर ने सलें ऐएक प्रकार और कंडिशन नहीं युणित चैके ये प्रकार छे थे यह स्वांड व्य Mais यह थे विर्वी उडेभल रिफ्लेंट वल्यूम अत्वा व्यार अंच्वाों वेरियेबल राफ्रीजरंट फ्लोरस सिस्टम वाडा युनित महां पन्वपराई छे आफे अपने फ्लोर मांटपर जाते नी सिस्टम हो और को दि voiture जो चे एर्फ युनित नर्यान बाहरा मा ढूने भाख मा जाथाुग्य री थे उध्यक्य लगार दी ci दिवाल्पर लगाव मावे छे ताली मार्थी मीत्रो तमें फ्रोड माउंटेड इसे नी आकृती जोई सको छो इंडोर उनीट आउट्डोर उनीट और रिमोट कंट्रोल दर्शावेल छे आयनू इंडोर उनीट छे आयनू आउट्डोर उनीट चे ना रिमोट कंट्रोलर छे आउट्डोर उनीट जे रूमनी बाहल लागे छे अनने इंडोर उनीटे रूमनी अंदर फ्लोर ना तडिया उपल लागे छे अनने रिमोट कंट्रोलर उनीट मेद ती इंडोर उनीट प्रेट थाए छे जे इनिट रूमनी के ओपेस ना फ्लोर पर लगावमा आवे छे आई इनिट नू लिवलिंग करो खुब ज़रूरी छे जो लिवलिंग प्रोपर ना हुआ तो इनिट नोई सुप्प्पन करे छे त्यमार लंबा काड़े फेन मोटे ने नुक्षरन थाई छ माटे त्यानू लिवलिंग प्रोपर करो खुब ज़रूरी छे इन्डियोर उनिट ने फ्लोर माउंटर उनिट अथ्वात टावर उनिट पन कहे छे आई उनिट त्याने डिजाइन प्रमाने ओडखाई छे फ्लोर उनिट के जे वर्टिकल इतले के उभू होई छे ते रूम पन कहे छे जे रूम मा अनुकुर्टा प्रमाने ज्याती सारे रिते रूमनी हमानी एवर जवर थई सके ते वी रिते लगाओ मा आवे छे आई उनिट ने पन युग्ये लेवेलिंग करी लगावू चरूरी छे अन्ने था त्यामा पन नोईस आवे त्यामा इंडोए रूम स्था-च्रण Karl संयर्द 22 भेसी विएिएडिन 15 प्रड़न लिंट 10-ापाय वह लेर नाने reference सब Kyoto आपड़ने परेस्टुं आपने नियुक्ति के पार्णिंट ना दुलीक सीरे कर्ड़ने मौन्टेर अभृःने difference भुआ यूपनिड्स ए रिव रहें ज anxी करेंसरा और पज़ा स्वता करेंसरा है आसा चल्साइसरा दिलेस्प्रक्न नांतासरां चलुक्षमाव हम आवे छे एफ्यक्टिव एनर्जी कंजेप्शन आपी शके त्याने वी आरेफ सिस्टम के हम आवे छे वट इस व्ब ऑरिसघल पर आडा पूत आ था आज होई अधा रहा री तकता है अधार साध़ ghost वदगट करी सके छहत्या तेमा फेरफार करी सके छे ए ओल लिम इतले वीर एरेप मींस वियःबल राफीर्यंट वर्वुम रित्रों तम्य आक्रुदीमा जो म्युद शको छो कि वी एरवी सिस्ट्म आपे ली छेले अथ्वद वीरेप सिस्टम वी आरवीसिस्टम में चो सको छो आइ ना नू इनू आ आउट्टोर उनीट छे आने बद्धा इनडूर उनीट छे त्यानौ फाइड़ीच चेके त्यानी डीजें फ्लेक्सिबल छे त्यानी रिलाइबिलिटी उची छे पर आबर इंडियुजेल कांट्रोल थाई सके छे शेंसे रूम टेम्परेच पन व्याव से देते करी साकाई छे आटोमेटिक कंट्रोल पन छे इंडोर उनिट माटे अने एनर्जी कंजेप्शन पनामा उच्छू थाइची अध्रे और भुद्वे कंट्रोल पनाम उब्काई फ्रीबी माइन पन लेताई। जारे LG कंपणी इन्वेटर एटले के IV लखे छे अन्यक एटली कंपणीयों वी आर्वी एटले के मित्रो व्यारियेबल एफ्रियन्ट फ्लो लखे छे आम उत्पदक कंपणी त्यानी रिते अलग नाम राखे छे आए केवी सिस्टम छे कि आउट्डोर एक होई छे अन्य इन्वेर एटले के एक करता वदारे होई छे आथी तैने मल्टी स्प्लेट युनित पन कई सकाई छे वित्र आवस्तु खाजाद रखू जरूरी छे के वियरवी सिस्टम अथा वियरवी सिस्टम ने मल्टी स्प्लेट युनित पन के वहमा आवे छे आखा उट्डोर युनित इतले के कंडेंसिंग युनित ने युग्यरी ते लेके प्रोपरेर मडे तेरी द्धाबा अथा जमीन पर व्यवस्ति दिरिते इंस्टॉलेशन करवामा आवे छे त्यामाज इन्डोर युनित पन छट पर लगाडवामा आवे छे जेती त्याने सिलिंग माउंडर एर कंडिशनिंग युनित अथ्वा क्यासेट इसी पन कहे छे लेके जे एसी नियंदर इंडर उनिट छात उपल लगावेलू हो आई चानि सिलिंग माँ डरे कंडिशन उनिट अथा तो क्यासेट एसी पन कहवा माँ आवे छे क्यासेट एर कंडिशन आप्रकार ना उनिट मोटिव अपिस वटल के वधारे रूम वाड़ा गर्मा पन लगावो मावे छे जमा जेते रूम के वपिस मा ठंडक आवे बाद ते उनिट नी एक्सपांसन प्रोसेस बंद थाई आई जी इटले के एक्सपांसन वाल बंद थाई जी ताली माथी मीत्रों तम्हें क्यासेटिस नी फिगर जोई सको चो आतानो इंडोर इनिट छे के जे छत उपला गावले चे रूम नी अंदर आतानो ओडर इनिट छे आना एनू रिमोर्ट कंट्रोलल छे एन अलग डिजाइन नू तमारो इंडोर इनिट चे आक्या सेटिस नो अन्वे आपान तम्हें इन इंस्ट्रोलेशन जोई सको चे क्या चार बग बताया यश एक पोर्षन वीजो पोर्षन तरियो पोर्षन चोथ पोर्षन तवा च्वार पोर्षन नो ओडर ठंडी हों रूम न अन्दर आवे चे अनि ते छातुपर सेंटर मा लगावं अवे चे हवे मित्रोजिया EEV लेके electronic expansion वाल नो उप्प्योग करवामा आवे होए त्या आ वाल जेते रूम मा की ओपीस मा ठंडक आवे बाद सेंसर नी मजथी रिटर ने टेंपरेचर सेंसर EV लेके electronic expansion वाल बंद करी दे छे केटला के उनिट मा सोलेनोड वाल होई चो त्याने पन बंद करी दे छे आम जेते ओपीस मा ठंडक आवे पची ते रूम ना उनिट नीकोल मा राफरेट नो शर्कुलेशन बंद थाई जाई छे अने मात्र फेनद चालू रहे छे त्याम सेंसर त्या आउट्डोर उनिट ना कम्प्रेशन ना आर्पीम पन गट्टि जाई छे छे DC सप्लाइ ती चलाव मा आवे छे DC सप्लाइ लेके direct सप्लाइ ती चलाव मा आवे छे आथे वीजबिल मा गणोश गोटारों थाई सके छे अन्य अन्य इंडोर उनिट पूर्य पूरी क्षम्ता थी लेकि एफिसेंसी थी चाले छे आवा उनिट लगावेल सिस्टम ने मल्टी इव ओपरेटर सिस्टम पन कहे छे मित्रों तम्हें या फीगर माँ जुई शकोछो कि मल्टी स्विट और व्यरस सिस्टम वच्चिनों तफावेद दर्श आवेलो छे हाँ बाज भाज मुल्टी स्प्लिट सिस्टम लो सिस्टम सीना भाज वीर्फ सिस्टम माथ में जो सको और हमा पन एक आउट डोर उनीट होही चींडि। वैस्थे डाल्वलीं आ यहाई चैनत नीनित कृणितम में अलंग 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 अग इना dependence धा है तोध सेहर यहाई zeggen मल्टि स्प्लिट एसे मां डख्ट लौस उधारे थाएचे आणि वी एरेप सिस्टेम मां डख्ट लौस ओचो थाईचे तो ताली मार्थी मीत्रो आजे आपने सिद्धान दंद यंकary सिद्धान कर दो कर दो कर दो कर दो